अभी कुछ ही दिनों पहले Rahul Gandhi ने अपनी speech में ऐश्वर्या राय बच्चन फैमिली का नाम लिया था। एक नहीं, दो नहीं, चार बार ऐसा हुआ। और अब Rahul Gandhi की एक और speech सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें वो इस बार उन लोगों का नाम लेते नजर आ रहे हैं जिनका हाथ पूरे boillywood इंडस्ट्री पर है। मैं बात कर रही हूं अम्बानीज की। जी हाँ, Rahul Gandhi ने अपनी latest speech में अम्बानीज का एग्जाम्पल दिया है। Rahul Gandhi ने एक सभा की जहां पर वो किसानों के हित की बात कर रहे थे। Rahul Gandhi कह रहे थे कि कैसे किसानों की छोटी सी शर्त पीएम narendra modi नहीं मान रहे हैं और किसान जो है इतनी मेहनत कर रहे हैं, ये कोई भी मीडिया चैनल नहीं दिखा रहा है। तभी Rahul Gandhi एक मीडिया चैनल का नाम लेते हुए कहते हैं कि यहाँ के लोग भी चले गए हैं, मीडिया वाले Rahul Gandhi को बोलते हुए दिखा ही नहीं सकते हैं, मीडिया वाले दिखाएंगे अम्बानी के वहां शादी हो रही है, Ambani का बेटा शादी कर रहा है, वहां पर कौन आया है कौन गया है, ये सब दिखाएंगे मीडिया वाले।
ये बीबीसी, बीबीसी वाले चले गए। अब, अब Rahul Gandhi जो बोल रहा है वो कैसे दिखा सकता है? अब वो क्या, क्या कहेगा आप देखें, अब जाएगा टीवी पे आप देखेंगे Ambani जी के बेटे की शादी हो रही है, आप देखना वहां पे धूमधाम से मतलब मजा आ रहा है, दुनिया के लोग आ रहे हैं, सेल्फी ली जा रही है, और आप लोग यहां पे भूखे मर रहे हो। तो यही सच्चाई है, ये मैं आपके सामने रखना चाहता था। आपने इतने प्यार से मेरी बात सुनी, इसके लिए दिल से धन्यवाद।
Rahul Gandhi की ये speech सोशल मीडिया पर एक बार फिर से वायरल हो रही है, जहां कई लोग Rahul Gandhi की इस तरह से speech के बीच में ऐसे एग्जाम्पल्स देने के तरीके को पसंद कर रहे हैं। वहीं कई लोगों का मानना है कि सिर्फ वायरल करने के लिए अपने कंटेंट को Rahul Gandhi इस तरह के एग्जाम्पल्स दे रहे हैं और ये तरीका उनके लिए काम भी कर रहा है। कुछ समय पहले जब उन्होंने ऐश्वर्या और बच्चन परिवार का भर भर के नाम लिया तब उनकी स्पीचेस काफी वायरल हुई थी और अब उन्होंने Ambani इसका नाम दिया है तो एक बार फिर से Rahul Gandhi वायरल हो रहे हैं। आपका क्या कहना है, क्या Rahul Gandhi अपनी स्पीचेस को वायरल करने के लिए ही इस तरह के नाम ले रहे हैं अम्बानीज और बच्चन्स के, या फिर Rahul Gandhi जो कह रहे हैं वो सही है, वायरल तो कंटेंट अपने आप हो जा रहा है।